देखिए, Gopal Mandal की ये पुरानी आदत है, हमेशा विवाद से उनका पुराना रिश्ता है, विवादों में रहना उनकी आदत हो गई। हम तो माननीय मुख्यमंत्री जी से कहेंगे, ऐसे लोगों पर लगाम लगाइए जो जिनको पता नहीं है बयान क्या देना है। राम का नाम लेंगे तो जो उन, उनमें जो विसंगति है, जो दुर्गुण है, वो भी खत्म हो जाएगा और बेड़ा भी पार लग जाएगा।
नमस्कार, मैं हूं चंद्रशेखर, आप देख रहे हैं Vimarsh News. देखिए, jdu के विधायक है Gopal Mandal, आए दिनों अपने बयानों से सोशल मीडिया पे काफी वायरल होते रहे हैं। और बात करें jdu विधायक Gopal Mandal की, तो इस बार फिर विवादित बयान देकर फंस गए हैं। विवादित बयान यह है कि रामलला का भव्य समागम होगा, वहां अगर कुछ अनहोनी होता है तो उसका जिम्मेदार जो है प्रधानमंत्री मोदी होंगे। और दूसरी तरफ कांग्रेस के विधायक हैं, उनको लेकर भी बयान दिए। Gopal Mandal इस बार अपने ही दल के विधायक को निशाने पर लेकर बोले हैं कि पैसे के बदौलत चुनाव जीतते हैं।
देखिए, Gopal Mandal की ये पुरानी आदत है, हमेशा विवाद से उनका पुराना रिश्ता है, विवादों में रहना उनकी आदत हो गई। हमेशा कुछ ऐसा बात बोलेंगे, ऐसा आचरण करेंगे जिससे विवाद में रहेंगे। पता नहीं विधायक हैं और कभी जनता पर हाथ चला देना, कभी कोई माननीय पूर्व सदस्य के, के साथ धक्का मुक्की करना, हॉस्पिटल में आर्म्स लेके पहुंच जाना, jdu कार्यालय जो यहाँ jdu का प्रधान कार्यालय है, मुख्यमंत्री जी बैठे हैं और वहाँ पर, अ, पत्रकारों को धमकी देना, ये सब क्या है, उनका फैशन बन गया है। उस आदमी की आदत हो गई है विवादों में रहना। विवाद लगता है उनके, विवाद से उनका अनुनाश्रय संबंध है। ऐसे लोगों पर बयान देना भी उचित नहीं है, लेकिन एक प्रतिनिधि हैं और प्रतिनिधि अगर कोई बात कहता है तो उसका जवाब देना उचित होता है विपक्ष के नाते। हम तो माननीय मुख्यमंत्री जी से कहेंगे, ऐसे लोगों पर लगाम लगाइए जो जिनको पता नहीं है बयान क्या देना है।
तो आप लोग को तो खुशी होना चाहिए, क्योंकि भागलपुर इलाके के विधायक है अजीत शर्मा, उन्हीं के ऊपर सवाल कर दिए कि चुनाव में पैसे के बदौलत चुनाव जीतते हैं।
कहे तो इनको विवादों में रहने की आदत है। कोई पार्टी नहीं, कोई जाति नहीं, कोई वर्ग नहीं जिससे Gopal Mandal का झगड़ा ना हो। हमेशा विवादों में रहने, रहना उनकी आदत हो गई है। क्या प्रमाण है कि, अ, किसने क्या पैसा दिया, किसने नहीं दिया, क्या किया नहीं किया।
ये सब राजनीति में कोई उचित है क्या? कोई प्रमाण है क्या?
कहीं ना कहीं इन बयान से नहीं अंदाजा लगाया जा सकता है कि jdu का जो नजदीकियां है BJP से बढ़ती हुई दिख रही है, क्योंकि कांग्रेस पर सवाल उठाना और कांग्रेस के दल में सरकार बनाना।
नहीं नहीं, आप ये आप एक तरफ कांग्रेस के विधायक पर प्रश्न किया है, दूसरी तरफ आप कह रहे हैं कि उन्होंने कहा कि अयोध्या में ये होगा तो वहाँ कोई ये कोई घटना हो जाएगा, उसके दोषी भाजपा के लोग होंगे। तो ये तो सब तरफ मतलब क्या है कि इस आदमी को विवाद में रहने की आदत है, सबको बोलता है, पता नहीं अपने को समझता क्या है। ऐसे लोगों पर लगाम लगाने की जरूरत है।
प्रधानमंत्री मोदी को लेकर भी बड़ी बात कहा दी है कि अगर कुछ अनहोनी होता है तो इसका जिम्मेदार मोदी होंगे।
इसकी चिंता मत करें, रामलाला विराजमान हो रहे हैं और जहां रामलाला विराजमान होते हैं, जहां राम कथा होती है, वहां पर हनुमान जी महाराज स्वयं होते हैं। उनकी चिंता छोड़ दें, अपनी चिंता करें और अपने बयानों पर लगाम लगाएं। राम का नाम लें, राम का नाम लेंगे तो जो उनमें जो विसंगति है, जो दुर्गुण है, वो भी खत्म हो जाएगा और बेड़ा भी पार लग जाएगा। राम का नाम लेने से भवसागर पार लगता है। तुलसीदास जी ने रामायण में लिखा है, उन्होंने कहा है कि राम का नाम लेंगे तो भवसागर पार लग जाएगा। इसलिए हम तो कहेंगे कि माननीय विधायक जी, जरा राम कथा का श्रवण करें, सुने, पढ़ें, आपके जीवन धन्य हो जाएगा और आपके जीवन में जो गड़बड़ियां हैं कुछ सुधार हो जाएगा। हम तो यही कहेंगे, चूंकि बार बार अमर्यादित टिप्पणी करने वाले पर कितना कुछ बोलेंगेगा, किसी को कुछ कहने की एक सीमा होती है। हम तो माननीय मुख्यमंत्री जी से आग्रह करेंगे, ऐसे लोगों पर लगाम लगाइए।
चलिए आखिरी सवाल रहेगा, एक तरफ जहां कांग्रेस के विरोध में बोलना, दूसरी तरफ BJP के विरोध में बोलना, क्या सियासी मायने निकाले जा सकते हैं?
देखिए क्या है कि इनको मीडिया में रहने की आदत है, तो इस प्रकार के लोग इस प्रकार का काम करेंगे ही कि सुर्खियों में बने, हमको कोई जवाब देगा, फिर उसका सवाल होगा, फिर सवाल होगा, फिर जवाब होगा। क्योंकि किसी भी हाल में जिस व्यक्ति को ये पता नहीं कि राज्य मुख्यालय में मुख्यमंत्री बैठे हैं और मीडिया वाले को धमकी दे रहे हैं, तो क्या है ये तो बिल्कुल मनमानी है ना। या इस आदमी को लगता है कि मेरे ऊपर कोई है नहीं, लेकिन कानून का शिकंजा जब जिस दिन कसेगा ना, तो अच्छे अच्छे लोगों की हैकड़ी गुम हो जाती है।
चलिए, तो ये हमारे साथ BJP के प्रदेश प्रवक्ता राकेश जी थे। राकेश जी ने Gopal Mandal के बयानों को खंडन करते हुए साथ में प्रधानमंत्री मोदी के ऊपर जो टिप्पणी की गई थी उनका भी जो है विस्तार से जवाब दिए हैं। बाकी बात Gopal Mandal को लेकर आपकी क्या प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में जरूर दें। धन्यवाद।